है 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 आफ गड़ाओ है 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 आफ अफ वेलकम बैक तो फिसक्स लेक्चर अब कर लास्ट में अब ने कुछ चाहिए था था वास रिफ्रेक्शन थो प्रिजम ओके मुझे बहुत सारा रिक्वेस्ट आया है इवन में मेरे यूटूब चैनल पर भी मैं को बहुत जदा र परसल मेसेज भी आये थे कि आप प्रिजम का पार्ट था वह उतना समझ में नहीं आया ठीक है कोई दिक्काद आगे थी तो आप इजी वे में आप समझाने की कोशिश करोगी कि तो जो डाइग्राम वगरे हैं हम प्रिवेस वीडियो में हमने डाइग्राम बनाया है हम आज को पाट रहेगा वह हम कुछ आगे बढ़ेंगे पर प्रिजम को हम तोड़ा समझने की कोशिश करते हैं क्विक फाइव मिन्स के अंदर समझे समझने की कोशिश करें के बहुत तेजी तेजी से बताओ तो ध्यान दखोगे और अगर नहीं समझ में आते हैं तो आप रि मार्किंग एंगर्स के से मार्क कि हमने कि सरी के सारी चीजों को में मार्क किया है तो कुछ हमारे डाइग्राम इस प्रकार का दियान दीजिए अश्यान दीजिए झाल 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 को मैं तो यह हम इस लिए फिर से समझा रहे हैं को बहुत सब्सक्राइब पोगे थी समझने में हो सकते हैं कभी कोभी एक्स्पाइशन जोड़ा डिफिकल्ड हो जाता है तो तो आज लग तरीके से तो सबसे इंपोर्टा फैंटा फैंड करें ईंगल प्डिवीशन हमने डिसकूस किया है हमें यह घ्लॉप दिवीशन एगफ एगल कि वीर्ट करना है कि देल्टा हमें डेल्टा का विल्टा की सब्सक्राइब करना है अब एगलड दिविजिन समझने के लिए समय क्या है था भूंग और करना हमें फाइड करना है एंगल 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 करना है यह मैं फाइंड करना है अब जहां से दिखिए एक ट्रेंगल है ट्रेंगल कौन सा है इंगल प्रेंगल एंगल के बारे में बात करें आपको ड्रेंटीरीयर एंगल है प्रेंगल एक्स्टीरीयर एंगल इसका मतलब क्यों होगा sum of opposite interior delta 1 plus delta 2 so delta will be delta 1 element Q क्या था delta था अब हम क्या करेंगे mpq that is delta 1 so angle lmq is equal to angle mpq plus angle mqp are you getting my point concept property हमने अप्लाइ किया एंगल is equal to the sum of interior opposite angle ठीक है यहां प्लाइक करेंगे तो में डल्टा का विल्टा का रहे हैं अगर हम देखेंगे कि डेल्टा का विलू कैसे करोगे बहुत आसान है किस तरीके से करेंगे यह सबस्ते हैं अब यहाँ आप देख सकते हो पॉइंट पी पॉइंट पी को मैगनिफाय करें तो कैसा लिखेंगे रहा है कुछ इस तरीके से इस पॉइंट पी यहां से एक रिया दिदर इस इंसिडेंट रहे हैं और यहां पर आपको नॉर्मली विजिबल होगा इस इस पॉइंट पी अब देख सकते हो कि इस एंगल और इंदिस केस इन इस यह क्या होगा अपोजिट एंगल्स सब्देख सकताो एंधि और आप्शी स्वर्पराटी यह नोर्माल इस पॉपरपेंटिक्लर इंट्स इकता है इंट वैं sıब बग्राया तो आइवन किया इस इकागा इस और गुएंशे i can say i1 is a submission of delta 1 plus r1 so what is the value of delta 1 so delta 1 equals to i1 plus sorry minus r1 sorry r1 let us see equation number 1 so when we have delta 1 value same in this case yeah i2 this is i2 i2 will be equals to i2 will be equals to delta 2 plus r2 so what is the value of delta 2 delta 2 will be i2 minus r2 i2 minus r1 plus i2 minus r2 bracket ko open करते है sign convention i1 minus r1 plus i2 हम नहीं क्या कर दिया i items को साथ में लिखा दिया i1 plus i2 minus in common करके r1 plus r2 minus आप multiply करो कि minus into r1 minus r1 minus plus minus ये बन जाएगा minus r2 चब कब बनके delta के value क्या है हमने यहां दक चीज़े क्लियर है कोई रिक्कत है ओके अब हमें एंगल यह form कर रहा है कहां पर पॉइंटे पर एंगल यह form कर रहा है ठीक है यह section अगर समझ में आगे बढ़ेंगे ते क्यों से भी एक्स्प्लेशन है लास्ट क्लास में हमने लास्ट वीडियो में अपने प्रीविस वीडियो देखोगी इसका कंस्ट्रक्शन हो बहुत डिटेल पर हमने समझाय है ठीक है यह पास एक ओवर लुक है जहां पर बहुत दिक्कत हो रही दिए क्या है चुला आगे बढ़ते अब हमें कॉड्री लेटरल पर ध्यान देते हैं एक यह पी एनक्यू कॉड्री लेटरल पर बात करेंगे ए पी एनक्यू मतला भी एक कॉड्री लेटरल दीख ने आपको लागन हम ऐसा कह सकते दिस पार्ट कुछ इस तरीके से यह अब क्या है यह अब क्या है ये जिस इस एंड तीजले मं से ज्टेर यहां पर अडब डियू है यह जोने असलिए क्या होता है पर्पेंटिक्ला और अगर आगर कितना रहा है नई डिली यहां पे इंगल एक्वद एक योगल सब्सक्राइब कोई दिक्कत तो नहीं होगी यहां बहुत साथ कालकुलेशन हो गया बहुत सा कंस्ट्रक्शन है तो इसका में चीज को मिटा दिया चीज पर ध्यानी नहीं दिया लेर है ओके अब मैं बठेड़ का गजोड़ होता है इसा है यह कितना कि अधोने से जोड़ देते तो यह तरीस यह चारों को अगर जोड़ देता है अब दो अध्यांगल में पता है इसका वदलब योग है 1990 ठीक है this is 1990 this is 180 इन दोरों को जोड के बन गया 180 तो कितना बचा कितना पाड बचा है अगर इन दोरों को जोड दें तो यह भी 180 बनना चीह है because sum of interior angles of a quadrilateral is 360 total angle total angle is equal to 360 ठीक है total angle is equal to 360 वान बेटा अगर तो तो हम क्या पढ़ रहते हैं कि sum of total angle of interior is 360 यह 360 है हमें तो पतल कि 1990 मतब 180 तो रिमेलिंग पार्ट कितना होगा यह में पार्ट बाईटी मैं कहूँ एंगल एंगल पी एन क्यू और पी एक्यू कितना उगा एंगल पी एन क्यू प्लस पी एक्यू सब्सक्राइक जोड दें पी एन क्योव पी एक्यू तो इस्षूड भी वह ने कि करें यह वार्टी ओना चाहिए यस और आ है तो अधिक ए वहाइड इस एक अंगल दिसे आंगल एक यू पी एक्यू क्या बन गया शर्फ बन गया एक लिक वार्टी को इन इस शेंग अंगल पी एन क्यू इस एक अड़ टूट वाल एक्वार्ट एक नसे है है यह मैं क्या कि हम एक यह को कंसिलर किए कॉटरे लाटडर बिन और नॉर्मल बनें है few si normal घुजरर मतलब और झालर इसका मतलब क्वचाने करन्यंटिद्री बनेगा ब्छाइब किन चैनिकों सब्सक्राइबase नानेटी डिट्री नीनेटी वानेटी टोटल थ्रिस्टी होना चाहिए अगर यह न क्यू और पी एक्यू को तो ना चाहिए पर प्याइट पता है पी एक इंगल तो ए को पुट कर दिया तो हमारी एक्वेशन चलिए रहाँ तब है रहा अब यह होगे co Kayla अब जो नेक्स टेप आता है एक ट्रेंगल के वरे बात करें कौन से ट्रेंगल PNQ क्योंकि हम यह एंगल का पता करने है तो अब हम डिसकॉस करेंगे ट्रेंगल इस पर जांद होगे कि अब हमें इस ट्रेंगल के बारे में बात करें पील यह हैं पूसरे ट्रेंगल को जोड़ दें इन तीनों एंगल को जोड़ यह लिगारा इस तीनों एंगल को जोड देते तो कितना बनेगा 180 बनेगा इस तीनों एंगल को जोड देते तो 180 बनेगा तो मतलब क्या होगा P किसी जोडने हाँ तो प्यों रहेगा अगर इस तोटल एंगल को 180 जोड देते सब्सक्राइब करना है तो इस तोटल बनेगा 180 डिगरी हमें अब सकते हैं एंगल स्राइंगल यू सांटरेंगल पीन क्यू एंगल पी एंडियू है एंगल पीन गया ओगा लंग मिटा रहा है ठीक है कपी करते जोगया क्यों सबहुत झालंग सेक्वेशन थे उटर इंट्रीए वस्चर फोर प्रम लवासजण फर टिया नकली देंट तो पूट करते हां इंट एंटी इंट सब्सक्राइब एक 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 हमने जनरेट किया था सब्सक्राइब राएक एक नेना उ क्या शैँ एक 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 कुस्ट आत प्रॉम इंगान इत्यको ने फ्लाइट था कि य 2022 घॉत्न साइट मれない यह जन्रैकाइब इस भनना को मभालता था इल्द से 4 इस एक स्वेशारें लटे से कुछ नुब फाइट तो फोट कर देट डल्टा इक वस्टू आए वाइन प्लस आई टू माइन से फोट्रूम एक्वेशन नुबर फाइफ सब्सेटूट कर दिया यह वह अब इस अमने ध्यान रहते कि मिनिमम मिनिमम एंगल में इस वस आंगल of your when इस प्रिंगल किया था एंगल उसी इक्वस तो आगल और इस यूंद से इन यदिस ज्यांग एंगर एं और रूम इक्वस्टव थोड़ एक्पया बन जाग किसे इस इंगल टंव बन जागा सिंगल ने वहां तो कैसा वाली होगा डेल्टाइको सूब टू टाइमस आइकन से माइनस एक 2i minus a 2i कैसे हो गया सब in this case i1 i2 same है angle i equals to angle e angle of incidence equals to angle of emergent ठीक है यह same होता है that is in our case i1 is equals to i2 अगर यह value same होगी तो सब आप इसे add कर दीजिए same value है तो direct add होनेगा तो two times of a single i minus a एक का value हो रहेगा ठीक है तो this was the present part जहाँ बहुत सारे बच्चे ने हमें कहा थे किस तरीके से यह चीज़ें हो गई है और आपको समझ में आ गया है यहाँ पर mathematics का use किया है हमने बहुत ज़रा कुछ angles को substitute किया है कर दियर कर दिये होप सो ठीक है अगर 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 यहाँ पर समझ में आ गया हो ता आप मिले पता सकते हो यूंकर कि कमेंट और में योट्यूब चलाब ओक है ठीक है अब हम नेक्स पार्ट पर आते हैं कि अगर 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 आपको दिक्कत है तो आप इसको repeat कीजिए वीडियो को बैकपड कीजिए और फिर से एक दो बार देखिए और इसको सिस्ट्रमाटिक लिए तो आपको समझ में आपको को अब फैक है जैसे कि वर्डी सजेस्ट करते हैं रियल डेट और अपैरेंट लिए रफैस एक इंटरफेस है और एक मीडिया में ते इस में इस केस में एक स्टिक का इस्तेमाल करेंगे लेट असे विए अन ओबजेक्ट एड पॉइंट ओ ये मारें एक औबजेक्ट रखा हुआ है पाइक बटम ऑफैस पर अबजेक्ट रखा है लेता से पॉइंट ओ अब इस पर्टिबल अबजेक्ट से विजीबल और अगर यह में देख सकते हैं अब अब्जक्त अभी देख सकते हैं, जब वो ऑब्जक्त लाइट को रिफलेक्ट करेगा, जैसे कि आप एक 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 इक इसामपल समझें, एक यह एक चीर है, ठीक है, एक चीर है जो आपके एक रूम में रखा हुआ है, एक कम्प्लिटली ब्लॉक रूम में रखा हुआ है, आपक नहीं कि इससे हम कंक्लूट कर सकते हैं एसा नहीं कि छेख गायब हो गई पर दिखाई क्यू नहीं देदी है रिजन हिस्तर जब हमने यहीं बॉट से गलिए ओने के वहाँ करके पढ़ने कश्त हमारे आख किया पटने पुटुलर लाइट कोश्रिप करें तब ही बडुलेग ऐए ऑसे वसी इमेज बनेगे दिकाम है चेर पर कोई लाइट नहीं किया तो चेर ने किसी लाइट को रिफलेक्ट नहीं किया इसलिए आप पर्टेकुलर उस अबजेक्ट को नहीं देख पाई सेम बाफ होगा कि मुन बद्शमा कि उस उन लाइट ठीक है वह कहां से कैसे दिखाए जैए तो वही हम मून को देख पाते हैं तो मैं यह ज्याले रखिए जो object रखेंट से हो अभी जो object है इसा तो नहीं है कि object शिफ एक single beam of light इमेट करेगा तो multiple beam of light सबसे पहला के सब्सक्राइब करते हैं कि अगर लाइट ने परपेंडिगुलर आती है तो क्या होगा प्रॉपर्टी ऑफ लाइट स्ट्राइक एट इंट्रफेसर नाइंटी डिग्री लाइट पासे अंडिवियेटेड क्या हमने यह रिफ्रेक्शन में पढ़ा है ट्राइट द्न आइंटी डिग्री इस फासे अंडिवेटेड रिफ्रेक्शनयची विच्विजटर ंन यह रिफ्रेक्शन पिर्विय हो तो है कि यह नियुक्त करने वाले मिदेखने शी चेंजिस नहीं दिखाता है तिक यह आप लाइश पॉइंट को पॉइंट्ट यह करें आप वहां सीधा निकल गया कोईग फॉइंट नहीं दिखाता है माल लेते हैं सब्सक्राइब को इस सब्सक्राइब को टो सब्सक्राइब कि यह बढ़ेंग लाइट रही है लाइट्रेस आ रही है इंटरफेस अब तो क्या रहेगा पर पेंडिबिलर कि अट्रेस से नॉर्मल अब देखिए वाटर के एक देंसर मीडियम है वाटर इसन डेंसर मीडियम और यह इसन लाइटर मीडियम हमने फर्स लास में रूर्ट बताता है वैने वर लाइट तरॉम देंसर तो दिया है में लोमल नॉन हुक्सर और तरफ नहीं जाएगा नॉन हाहए जाय तरफ नहीं जायएगा नॉर्म में दोना लाइट लिसरा राफ लेयर ड़ने पारफलों देंसर ऊंहें तो आपको लेटस से आप यहां पर कहीं देख रहे हों कुछ इस तरी किसे आपका लाइट बैंड हो गया है यहीं से क्या रहे है और आप यहां से अब्जेक्ट को देख रहे हो कि यहां से अब्सर्फ कर रहे हो ठीके आपने कि इंकलाइन पर अंगल पर इपसे की टर्ब हैं बहुत बड़ा पूल एक और आपने उस पूल में जो पूल है यहां पर की ऑब्जेक्ट को इस परपेडिगुलर नहीं देखर आप कई साइट से देखर हो तो हमें कैसे विजिबल होगा हमें विजिबल होगा कि सरी यहां से आ रही होगी है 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 हम अध्यूम करते हैं कि जो रे ओफ लाइट है सब्सक्राइब करनी चाहिए ना स्ट्रेट है ना अब ना स्ट्रेट है क्योंकि हमारा हमार यह क्या कहता है रूल यह कहते है लाइट ऑल्वेस ट्रेट पार्थ क्या है यह सही है यहां तक आपको समझ में आ गया होगा ऑब्जेक्ट हो है फर्स रे ओफ लाइट स्ट्रेट कहीं पर्पेंड़िवल स्टैक किया विदाउट डिवेशन चले है यह यह तब हम बात करते हैं इसको नॉर्मल इसे नाम देते हैं न नश टिक है न और न शिसे नाम देते हैं ओके लिट इस इस पॉइंट भी और कुछ पॉइंटिंग अपका नाम बचाहिए कि अब जान दीजें इंसिटें टर्य विद्र नॉर्मल अंगल ऑफ इंसिदेंस त्य नियुक्त धिस घ्र। ज्यां देते जाने है फिर्से मैंच साएगा अंगल ऑफ इंसिदेंस क्यों जाने कर्ट इंसिडेंट मेकिंग बिद नॉन्मल यून कटाथ तूड़िए तूडर निस इंगल आप एक आए देश ते अधिस चीज तो एक चीज ऑप्सर्फ करेंगी एन दैश ए एड़ेश और एक से ओ ओ डेश इस पैललन तो इच अधर इफ दिस इस अधिस अध्य अधिज और ओ एंड इस पोई ओ भी इस ट्रांसफरसल अगर हो भी को ट्रेस्ट तो इस दिस ट्रांसफर्स अँभी कहां एक संब्स को एंगल है कि इस एक आप इस तरीके से हमने प्रॉसर्टी सटी यह हुगा एंगल एकुल होता है है यह अपने प्रॉपर्टी दन किया होगा मैंस में तो इंगल यह बन जाएगा है यह ना तो इस इस इंगल है इस इंगल है इस इंगल आप रिफ्रेक्शन इन इस इस केस में आप देखो पैरलल प्राइल है इस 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 ट्रांस्वर्स अरग पार एंगल अरवन जाएगा के ट्रांस्वर्सर सब्सकिल किया है टू और लाइन के बीच वीच्व एंगल की आप ञिकी सेखेंडेट टृट लाइन जो एक्सिंट किस्ट गया है जो यहां सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब उस लाइट को एक्स्टेंड किया है डॉटे तब वने देखा कि यह भी एक रांस वर्शल बना रहा तो यहां पे एंगल एक्वल हो जाएगा तैसे एंगल रिकोस्तों एंगल रहे यह चीज़े लिए दें ओके अब देख सकता हो दिस वस्ट एक्ट्वे भी इस पॉइंट इस पॉइंट तो देस्ट विल बी ओर अपैरेंट देख एक्ट्वेशल रियल डेट अब इस यह जहां पर रहा है क्लियर है है और शरम नहीं पढ़ा कि हूए हम आपके अब एक्ट्वी रियल डेट तो रपरिवेंट में concept develop करने वाले किसा real depth और apparent depth calculate कैसे कहते है formula जानेंगे ठीक है इसके derivation पर जाना नहीं है ध्यान देते जाना है बस जो हम बोलेंगे fast fast सुनते जाने angle a o b कितना है angle i angle a o b is equals to angle i am I clear with this point कि साथी में एंगल i और एक है कहां पिक है ओ बी एंडेश इस अलसो एंगल है तो है क्या हम यह बी एंडेश ओ बी एंडेश इस equal to angle i हम क्या कर रहें सरी क्यों कर रहें हम apparent depth और real depth में relationship develop कर रहें कि सर यह अगर हम question में आ जाता है तो इसका value कैसे निकालेंगे तो एक relationship हमें develop करना पड़ेगा कि किस तरीके से relationship real depth और apparent depth में difference होता है तो अब एंगल आए डिनोट करेंगल आर भी कर देते हैंगल आज में आए बी और इस पॉंट को नाम देते पॉंट इस पॉंट को नाम देते हैं आए इमेज बन रहें न ओ फोर ऑबडिक आ ए अधी इस इकल टो और एग आफकाल आप देते हैं तो इसे आप नाम नम नेमिंग से पॉंट तो सी गजहीं से देंगल एंट एट इटो एंगल है इसे है एट दू आझाल मैं ट्र है बस नेयमिंग चल रहे हैं तड़ा कनफ्यूज नहीं होना नेमिंग चल रहा है थो त्लेयर है रहा है आधा ओके चल अब हम बात करेंगे ट्रैंगल बारे में देखिए हम ठीजक बाहने काल कौन से ड्रेंगल ऑबी ए ट्रेंगल के बार हम बात करेंगे इन मैं ट्रेंगल ऑबी कि आपको ट्रेंगल यह भी 90 डिग्री दिखाए दिए रहे हैं पर पेंटी डिग्री तो क्या है यह पर साइन डूल ट्रिक्णोमेट्री फॉंक्शन लग सकता है अलगी ट्रेंगल हमें ऐसा विजिबल यह देखिए अगर ब्रॉ करते हैं तो ट्रेंगल आपको ऐसा विजिब साहीन जाइन था इस पुलिए अपोजेट अपने इपोटेंगिस उदिए अपोजेट इस यह इपोटेंगल यह है उग ए आइबी नि ट्रेंगल ए आइवी खोटा रेंगल बनेगा कि इस ए इस इस आइड इस इस जीज इस पर एंद इस वी यहां पर आ रहे है इसकेस में का साइन आर अप्ला तर दें साइन आ इक उस्ट फिर से आपोजिट अब अपान आइबी अपोजिट अपॉन अपोटेनिय कलिraw रहे थे कहते है सने अंहें स स्लोथ और स्लोव सेज्ट ये साहिच नाय पन जाओ आर ये समस्यंपे साइन रेगों साहिन लों लॉकर आप Fram अब डिवाइड बाइब अब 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 इवाइड कर दिया हम रटीक है ट्रेक्षिन फोर्म में लिफ दो सिंपल फोर्म में लिखा है कन्फूजर्ट नहीं होनी चीज कि यह मैं जाएगा आई बी अपान ओबी मुंटिक्रिकेशन को तो सेकंड टम प्रोकल आई बी अपान इबी एवी से बीकैंसरा और तो इफ्रेक्टिव इंदेक्स फिल बी आई बी अपान ओपी और वाट इस आई बी आई बी कैंदिखे और ओब इक यह बदेखिए है था आई पुटिए सब आई बी अपान ओबी कैंदिखे आई बी आपन ओबी कैंदिखे आइपोटेनियस मतलब इस इंकलाइड एप्ट हाय ना है थिक है यहां पर डाने सबीका ओबी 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 ओब निटे आपके ओबी बस्तों ओके ठीक है ओके यहां पर एक कंसिट्रिशन पॉइंट है एक कंसीडर करना है कुछ चीज़ें में कंसीडर करना है तो चीज़ें कुछ चेंज़ेंट है ठीक है तो चेंज़ेंट क्या यह देखिए चीज़ेंट करना है क्या कह रहा है कुछ अजमशन है चुले अजमशन है चीज़ेंगे रिफ्रेक्ट वापॉन हो जाएगा यह रिफ्रेक्ट विप्रेक्टिव मीडियों पॉन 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 आईब पार्ट में जो भी अपॉन आई भी और यह अपून आपको देखोगी बरताप को समझ करते हैं अब यहां पर कुछ कंसीडर करें कि जो डिस्टन्स है यह बहुत मिनिमम यह बहुत मिनिमम यह एक अज़ांशन है कि जो चेंजे से अब आप यह से समझिए कि वैसल में अपने प्रट्राइब को नीचे रखा बॉटम में ठीक वैसल को एक वैसल वैसल भी नहीं है हमारे आप कि वैसल में एक्चुली नहीं मिल रहा है पर ठीक है आप पंसीडर करोंगे आप अब यहां पर रखा है और आप यहां से इतना तो इतने बड़े तो नहीं होता है किलोमीटर के रेंज के कुछ सेंटीमीटर के रेंज की होता है इतना वड़ा होता है तो जो भी चीज़ आप चोटा सी ऑब्सक्राइब करोगे तो अब्सक्राइब करते हैं पर नहीं होता होता है तो एसे किसमें हमारा अश्रम्शन करते हैं शेंसे पॉइंच एफट बीज वेरी वेरी स्ट श्रम्व खी अश्रम्शन मारा यह जो अश्रम्शन से ने सस्टम्श ब्सक्राइं अबड़ा लोग चाहिए सब्सक्राइब ऑबजेक्ट इतना गैक्लाइं नहीं हूंगी सब्सक्राइब और लेका से सपारिा फीकल पाइब नहीं हो ए तो ऐसे किसम किया हो जाएगा आएगी विल बी ऑए आएगी विल भी इक्वेस्टु आए थे द्रशन आएगी एक्वेस्टु कि आई यह बन जाएगा जिसार और अपने मज़्जी से नहीं लगाएगे कुछ इन जिस नहीं बहुत पास में और आपका उब्सर्वेशन पॉइंट इतना दूर नहों तो गए कई पास में एक तम वर्टिकल पॉइंट के बहुत नजदीक है इसके वेजिसे आपका आई भी इस इकोस टू आई यह फॉस्ट अजाएगा और सेकर अजम्शन बनेगा ओभी इकोस टू ओए ओभी इकोस टू ओए ठीक है अगर हम अभी इस पर्टिकलर फॉर्मॉले को चेंज कर तो क्या बन जाएगा तो इफ्रेक्टर इंडेक्स ओफ मीडियम विट रिस्पेक्टियो ओबी क्या है ओबी सर्फ ओए बन जाएगा और आइब इसी का तो इसी में तो डेवलप करना था तो तो क्या कर सकते हैं रिफ्रेक्टि इंडेक्स ओफ मीडियम विट रिस्पेक्टियो इस एकल तो ओए ओटो एज रिएल डिट्थ आई टुए इस अपैरेंट डिट्थ इसको यहां लिखा इसको यहां लिखा इसको यहां लिखा है तो तो अलग किसी बात है मैंने आपको बन गया रिफ्रेक्टि इंडेक्स इक्वस्टू इस इकल टू क्या मैं रिए डेप्ट अपॉन अपारेंट डेप्स तो फॉर्मॉल याद रहेगा यह बन जाएगा रिए डेप्स अपॉन अपारेंट डेफ्स ऐसले लिफ्रेक्टि इट अपारेंगे इसको सित इमेज कितना दाद शिप्टै इमेज इस बताएंगे कि शिफ्ट का फोगला क्या बनता है यह दहां दीजिए शिफ्टी प्लस्टू मारकर में चलना बंद कर दिया है शिफ्ट के वज़े से जादा शिफ्ट होगे कि चलू ठीक है शिफ्ट इक प्लस्टू इस रियर लेट नाइस कि नॉर्मण है कि तो Bennet मैंकर हैं मिल जाइक है यह यहीं में में निए आप इस एक शिप्ट कुछ चेंजिस करता हूं तो मॉडिफिकेशन ऐसा रहे है थी इस रिए डेट माइनास बन कि माइनस बन अपॉन इस करोगया रे यह कमेंच के रहा है कि शिफ्ट क्या है यह अप पारेंट है तो पता रहेँगा और के सब्सक्जि ese है तो आप फर्स्ट फॉर्मॉला इस्तमाल करोगे जब आपको अपरेंट डेप नहीं गीवन है आपको रिगल डेप्ट गीवन है कि एक कंटेनर हविंग 20 संटीमिटर डेप्ट और यह नहीं बता है कि रिए पितना है क्यल्कुलेट शिफ्ट अपको रिफ्रेक्ट्र इंडे कर सकते हो यह अपको पता है शिफ्ट पतल गता परेंट डेप में से शिफ्ट को माइनस करो कि अपरेंट डेप्ट मिल जाए तो जीजों का ध्याम दखना है कि किस तरीके से कैलकुलेशन होगा यह कुछ फॉर्मॉला है थ्री डिफरेंट फैक्टर्स क्या है वही फैक्टर आठेस्स और देंक्तर देंसर मीडियाउं ठीकनेस कि इसका है देंसर मिडियाउं का थीकनेसर मेडिय। जितना सारत थीक रहेगा उतने तर्ध रियुड अधेंसे थीकिनेंस इसे इंपर्टन और तीसरे बनता है डिपेंडेंसी जानी का स्फीड चेंज और स्पीडड होगा स्पीड चेंज गदो कि यहां पर याद रहेगा कि टेख दिकत नहीं चला ओके यहां सबकों यहीं पर कतम करते हैं नेक्स लास में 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 देखेंगे कि अपरेंट डेप्ट आफ इक्जामपल आता है उस निम्मरिकल देखेंगे तो बहुत इंपोर्टेट और इंटरस्टिंट टॉपिक रहे तिस क्रिटिकल यंगल टोटल इंटरनल और एंपोर्टन फि यह पिलमिन आतंगा है कि ने कर सकता है इस टोंकता के बहुत तो कि वhenटो किसे अंटल बहुत जूद लगा देंट कुछया चुमकता है यह तो उस नतलो की बडुक है है ठीक है रेंबो फॉर्मेशन की होता है कि वहां पे री ट्रेक्ष्ट्टर बढ़ा हाथ है आपने ऊपी रेंबाति ताइम यो दो से बिए हुआ है गजुटाइए पालगे फिरीजिकल फिनोमेन रोंप में आप री स्रेक्षण और टोटल इंटनल रिफ्लेक्षण देखते हो दो फिनोमेन बनता है रिफ्लेक्ट रिफ्रेक्शन रिफ्रेक्शन में तब लाइट एंटर करेंगा एक मीडियम से दूसरे बीडियमें और जो दूसरा होता है यह तो इंटरनेट है तो इसका तो नहीं नहीं पता तो अगर तुम देखोगे तो अप्टिकल फाइबर इसके अगर पर अप्टिक फाइबर लगे इसके अगर में बहुत हाई जी इंटर्म ट्रमेंडेस स्पीड के साथ डेटा फुल स्पीड में आ रहा है